नमस्कार, मैं सरोजनी पांडे अपने चैनल सरस्वती गंगा में आप सभी का स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ अच्छे होंगे। आइए आज के वीडियो, इस वीडियो में मैंने टॉपिक लिया है देश, विदेशज या आगत शब्द। विदेशज या आगत शब्द। विदेशज का मतलब होता है विदेश में ज, विदेश से जन्मा हुआ। आगत का मतलब आया हुआ, ठीक है। यानी जो दूसरे देशों से, देशों की भाषाओं से शब्द हमारे हिंदी में सम्मिलित किए जाते हैं उन्हें विदेशज शब्द या आगत शब्द कहा जाता है। तो आइए तो देख लेते हैं। हिंदी में ऐसे शब्द प्रचलन में आ गए हैं जो विदेशी भाषाओं से आए हैं, जिसे या सम्मिलित किए गए हैं, इन्हें विदेशज शब्द या आगत शब्द कहा जाता है। ठीक है, तो देखिए आए कैसे हैं ये? आए इस प्रकार से हैं, जैसे पहले तो आए मुस्लिम शासक अलग-अलग देशों से, जैसे अरब देश से, पुर्तगाल से, फ्रांस से, स्पेन से, ठीक है ना, और सॉरी ये पुर्तगाल से, तुर्क, तुर्किस्तान से, यहाँ यहाँ से पहले मुस्लिम शासक आए, वे अपनी भाषाएं छोड़ गए, ठीक है, उनकी भाषाओं को हिंदी में थोड़ा सा परिवर्तन करके ले लिया गया। तो सब उसके बाद फिर आए अंग्रेज। जब अंग्रेज आए, पहले तो मुस्लिम शासकों ने बहुत दिन तक भारत पर राज्य किया, शासन किया, तो उनकी भाषाएं हमारी भाषा में सम्मिलित हो गई। उसके बाद अंग्रेज आए, अंग्रेजों ने बहुत सालों तक हमारे भारत पर शासन किया, देश पर शासन किया, तो उनकी भी भाषाएं, बहुत सारी भाषाएं हैं जो हमारी हिंदी भाषा में प्रयोग की जाती हैं, परंतु हमें समझ नहीं आता कि ये हिंदी की नहीं है, ये दूसरे देश की भाषा है या विदेशी भाषा है। ठीक है, हम हिंदी समझ करके उसका प्रयोग करते हैं। तो आइए देखते हैं कौन-कौन से ऐसे शब्द हैं जो दूसरे भाषाओं से, विदेशी भाषाओं से लिए गए हैं। तो पहला है अरबी भाषा, अरबी शब्द, अरबी शब्द यानी अरबी भाषा का शब्द। इसमें सबसे ज़्यादा होता है फ, ज, ब, ये सब होता है सबसे ज़्यादा अरबी भाषा में। ठीक है, तो इसमें देखिए हम कहते हैं कि आदमी, हम तो समझते हैं आदमी जो है हमारा, हमारे हिंदी का है, पर देखिए ये अरबी भाषा का शब्द है। आदमी, आदत, इज्जत, औलाद, फायदा, शराब, है ना, हम रोजाना इसका प्रयोग करते हैं पर हमें पता नहीं होता है। शराब, इलाज, इलाज मतलब दवा, कर्ज, कर्ज मतलब कर्जा किसी से लेना लेना, ठीक है, लिफाफा जिसमें हम चिट्ठी भेजते हैं, तकदीर, तकदीर हमारी जो तकदीर होती है कहते हैं ना, लक, लक अंग्रेजी में कहते हैं उसको, हैजा बीमारी है, जहाज जिसमें हम सैर करते हैं, घूमने जाते हैं, है ना, ये एक देश से दूसरे देश में या देश में ही, जवाब, जवाब आंसर, ठीक है, गरीब, मजबूर, वकील, मुकदमा, मौका, हाल, मदद, कुर्सी, खबर, तारीख, ये सभी हम रोज यूज़ करते रहते हैं। रोज़ाना हमारी ज़िंदगी में, हमारे व्यवहार में ये सब आते रहते हैं, लेकिन हमें नहीं पता होता कि ये हिंदी दूसरे देशों से आए, दूसरी भाषा का। तो ये सभी किसके हैं? अरबी भाषा के शब्द हैं ये सभी, ठीक है। अब दूसरा है फारस से जब फारस से जब मुस्लिम शासक आए तो वह फारसी छोड़ गए। देखिए फारसी शब्द, इसमें आ, जा, बड़ा वाला सा, ग और बे, बे, बेशरम, बेरहम, ये सब जो होता ना, बेकसूर, ये सभी जो है फारसी शब्द से लिए गए हैं, बे वाला उपसर्ग जिसमें लगा हुआ होता है, ठीक है। तो इन्हें याद कर लीजिएगा ट्रिक से। अफसोस, आतिशबाजी, आवाज, आमदनी, आराम, आफत, कहते हैं ना कैसी आफत आ गई। कबूतर जो एक पक्षी है, गरम, खरगोश, जहर, किशमिश, कमीना, जिंदगी, जुर्माना, तनख्वाह, तनख्वाह जिसे सैलरी कहते हो अंग्रेजी में, ठीक है। बीमार, बेशरम, शादी, शोर, सरकार, मलाई, मलाई दूध की मलाई, ठीक है, मलाई, देहात, देहात शहर, ठीक है, देहात शहर होता है ना, तो देहात, बहरा जो कान से बहरा होता है, ये सभी शब्द किसके हैं? फारसी शब्द के हैं, पर हमें लगता है सब हिंदी के हैं, हमें समझ में नहीं आता है ना, ऐसे होता है। चलिए अब तीसरा है पुर्तगाली शब्द। पुर्तगाली शब्द से हम क्या-क्या यूज करते हैं, हमारी हिंदी में क्या-क्या प्रयोग की जाती है। देखिए आलपीन, आलपिन जिसे हम साड़ी में लगा लेते हैं, कहीं पर हमें जरूरत होती है हम लगा लेते हैं। आलपीन अलमारी जिसमें हम कपड़े वगैरह रखते हैं, बाल्टी जिसमें पानी भरते हैं, फीता जो बालों में बांधा जाता है या कहीं और प्रयोग किया जाता है, अलकतरा तंबाकू जो रोज सब लोग खाते हैं, है ना, संतरा फल, कमरा जैसे कमरा जिसमें हम रहते हैं, गमला जिसमें हम पौधे छोटे छोटे फूल लगा लेते हैं, तौलिया जिससे हम शरीर को साफ करते हैं अब नहाने के बाद, काजू जिसे हम खाते हैं रोज, गोदाम जिसमें माल रखा जाता है, है ना, धान गेहूं गोदाम बनाया जाता है उसका, ठीक है, साबुन जिसे हम लगाते हैं, ये सभी के सभी शब्द किसके हैं? पुर्तगाली शब्द हैं, ये पुर्तगाली भाषा के शब्द हैं, ठीक है। तो ध्यान से पढ़ लीजिएगा इसको। उसके बाद है तुर्की शब्द। तुर्की शब्द में देखिए ये उर्दू जो उर्दू जो शब्द है ये तुर्की शब्द का शब्द है। ये कालीन जो बिछाया जाता है नीचे, कुर्स कुली जो सामान ढोते हैं स्टेशनों पर, कुर्की कहते हैं ना उनके घर में कुर्की की गई, कुर्की का मतलब होता है कि छानबीन करना, ठीक है ना। और कैंची जिससे कपड़ा काटते हैं, चम्मच जिससे हम रोजाना खाते हैं, चेचक ये एक वो होता है, रोग होता है, या माता माता निकलती हैं, रोग नहीं होता, माता निकलती हैं जो उसे चेचक नाम दिया गया है।
ठीक है, जालिम जो बहुत दुष्ट होता है, ठीक है, तमगा, तलाश, तलाश मतलब किसी को खोजना, है ना, बहादुर कहते हैं बहुत बहादुर हो, है ना, बेगम ये तो समझ में आ रहा होगा, लफंगा, कुर्ता, चाकू, तोप, बंदूक, बारूद, कुली, सौगात, ये सब किसके शब्द हैं? ये सभी के सभी तुर्की भाषा के शब्द हैं, ठीक है। पांचवा है हमारा अंग्रेजी शब्द। ये जो doctor, college, nurse, university, radio, cricket, machine, film, cinema वगैरह वगैरह, ये सॉरी कैप्टन को कप्तान कहते हैं हम लोग, कैप्टन, है ना। तो ये सभी के सभी किसके शब्द हैं? ये अंग्रेजी भाषा के शब्द हैं सभी के सभी, ठीक है। लेकिन हम अपनी हिंदी में यूज करते हैं, इसको प्रयोग करते हैं, ठीक है। उसके बाद है जापानी शब्द है रिक्शा, कहते हैं ना रिक्शा कर लो जल्दी से चलो, ठीक है। सुनामी, सुनामी समुद्र में आती है, लहर होती है, सुनामी लहर, ये सभी क्या हैं? जापानी शब्द हैं। चीनी शब्द क्या है? चाय, चीनी, चीकू, जितने चाय से बने हुए होते हैं सब चीनी शब्द है, है ना। चाय, चीनी, चीकू, चाकू, है ना, तो ये सारे शब्द, ठीक है। कुछ कुछ शब्द जो मुझे मिले हैं इम्पोर्टेंट, जो हमारे दैनिक जीवन में प्रयोग होते हैं, हमारे जीवन में प्रयोग किए जाते हैं साधारण तरीके से व्यवहार में, मैंने उन्हीं उन्हीं शब्दों को इसमें लिखने की कोशिश की है और वही आपसे पूछा जाएगा, अलग से नहीं पूछा जाएगा। उसके बाद एक स्पेन देश की भाषा है सिगरेट, कहते हैं ना बहुत सिगरेट पीते हो, हैं, तो ये जो है ये सारे के सारे मैंने कोशिश की है। अभी और भी बहुत सारे देशों की भाषाएं हैं, दो चार देशों की और भी भाषाएं हैं जो कि हमारी हिंदी में सम्मिलित की गई हैं, लेकिन मैंने इतना जो है लाने की कोशिश की है, आपको देने की कोशिश की है। वैसे अंग्रेजी जो शब्द हैं, अंग्रेजी जो शब्द हैं उनके मैंने, उनका मैंने अलग एक वीडियो बनाया है कि अंग्रेजी भाषा के शब्द जो हैं उनके भी तद्भव और तत्सम शब्द हैं, उसका मैंने एक अलग वीडियो छोटा सा बनाया है ताकि आप उसमें पढ़ सकें, आराम से देख सकें, पूछा जा सकता है। जैसे ला, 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 लैंटर्न है तो उसको लालटेन कहते हैं, उसको तद्भव हो जाता है, ऐसे इस प्रकार से। तो इसलिए मैंने उसका अलग वीडियो बनाया है। तो मुझे लगता है कि ये सारा का सारा समझ में आ गया होगा। अगर इसे अच्छे से पढ़ना है, पूछा क्या जाता है पहले ये सोच लीजिए, समझ लीजिए। पूछा वही शब्द जाता है जो आपके दैनिक जीवन में प्रयोग हो रहा हो, अलग से नहीं पूछा जाता। जो आपके दैनिक जीवन में प्रयोग नहीं होता उसको नहीं पूछा जाता। जो आपके दैनिक जीवन में जो शब्द प्रयोग किए जाते हैं उन्हें ही पूछा जाता है। और उन्हें मैंने भरसक प्रयास करके उन्हीं शब्दों को इसमें लिखा है जो दैनिक जीवन में प्रयोग किए जाते हैं, ठीक है। तो खूब मेहनत करके पढ़ लीजिएगा, वीडियो को बार बार घुमा घुमा कर पढ़ लीजिएगा ताकि सारे शब्द ये समझ में आ जाएं, याद हो जाएं और आप परीक्षा में फेल ना हो, आपका दो नंबर कटे ना, कम से कम दो नंबर तो इसके ही होते हैं, ठीक है, विदेशी शब्दों के, देसी शब्दों के, तो ये दो नंबर आपके पक्के हो जाएं, इन्हें पढ़ लीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में अगली टॉपिक पर, तब तक के लिए धन्यवाद।